इस क्वेश्चन में हमें फाइंड करना है फ़ोर्थ रूट। फ़ोर्थ रूट कैसे लिखते हैं पहले आप ये समझो बेटा। एक रूट का साइन डालो और यहाँ पर छोटा सा फोर लिख दो, तो ये फ़ोर्थ रूट का साइन होता है। अब किसका फ़ोर्थ रूट फाइंड करना है? Cubic root of two square का। अब cubic root कैसे डालेंगे? ये ऐसे अंडर रूट का साइन डाला और यहाँ पर छोटा सा थ्री लिख दो, और किसका cubic root? टू स्क्वायर का। ये हमें सम दिया और हमें बताना है ये किसके इक्वल है। फाइन। तो इसके लिए बेटा आपको एक लॉ ऑफ रेडिकल माइंड में रखना होगा, और लॉ ऑफ रेडिकल है अगर यहाँ पर कोई अंडर रूट में कोई नंबर हो, से एक्स हो, और इसको हम कैसे लिख सकते हैं? X raise to power, radical का साइन हटा के वन अपॉन टू। जब बेटा यहाँ पर अंडर रूट में कोई नंबर नहीं है ना, तो हम ये मानते हैं कि ये स्क्वायर रूट है, और स्क्वायर रूट में को हम सेकंड रूट भी कंसीडर कर सकते हैं। तो यहाँ टू मानते हैं, लिखते नहीं है लेकिन मानते टू हैं। तो ये रेडिकल का साइन हटा के हम x raise to power one upon two लिख सकते हैं इसमें। फाइन। अब मान लो अब अंडर रूट में x है और यहाँ पर थ्री है, तो ये क्या हो गया? Third root of x. Okay, और थर्ड रूट ऑफ x को हम कैसे लिखेंगे? X raise to power one upon three. क्या लिखेंगे? X raise to power one upon three, और ये रेडिकल का साइन हट जाएगा, देखो हट गया, और यहाँ पर x raise to power one upon three आ गया। और ऐसे ही मान लो कोई और नंबर हो, फ़ोर्थ रूट ऑफ एक्स हो, अभी मैं बताया ना फ़ोर्थ रूट ऐसे लिखा जाता है, फ़ोर्थ रूट ऑफ एक्स हो, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं? X raise to power one upon four. तो ये किसी भी रूट के लिए हम यूज कर सकते हैं। फाइन। अब हम करते हैं इस क्वेश्चन को। या तो बेटा आप बाहर से रेडिकल के आउटसाइड से शुरू करो रेडिकल के साइन हटाने, या अंदर से शुरू करो। अंदर से मतलब कि पहले cubic root का साइन रेडिकल साइन हटाओ और फिर फ़ोर्थ रूट का, या पहले फ़ोर्थ रूट का हटा के cubic root का हटाओ, ये चॉइस है आपकी। तो मैं बेटा अंदर से स्टार्ट कर रहा हूँ। तो अभी हमारे पास है cubic root of two square, तो इसको कैसे लिखेंगे? पहले आप लिख दोगे फ़ोर्थ रूट के साइन को एज इट इज लिख दो, क्योंकि अभी हमने ये नहीं रिमूव किया। स्टेप वाइज करेंगे हम इस क्वेश्चन को। तो पहले हमने cubic root का साइन हटाया और यहां पर लिखा टू स्क्वायर, और जब cubic root का साइन हटाएंगे तो ये क्या होगा? पावर वन अपॉन थ्री बन जाएगी। यस सर बन जाएगी। तो यहाँ पर हम one upon two square whole power one upon three लिख देंगे। देखो इधर इस वाले को मैंने सॉल्व किया जो हाईलाइट किया, ध्यान से देखो बेटा, टू स्क्वायर वैसे ही आया, cubic root का साइन हटा और यहाँ पर वन अपॉन थ्री आ गया। अब नेक्स्ट, अगर बेटा हमारे पास x raise to power m है और आउटसाइड पावर n, एक और पावर है एन, तो हम इसको x raise to power m multiply n भी लिख सकते हैं। ये माइंड में रखना होगा आपको। तो यानी कि इन दोनों पावर्स को हम मल्टीप्लाई करा सकते हैं। तो अब fourth root of two raise to power क्या होगा, जब इन दोनों two multiply one upon three करेंगे हम, ये आप चाहे माइंड में कर लो चाहे रफ में कर लो, तो टू मल्टीप्लाई वन टू हो जाएगा और अपॉन थ्री हो जाएगा, तो two multiply one upon three, तो टू अपॉन थ्री, ठीक है। और यहाँ पर भी फ़ोर्थ रूट का साइन एज इट इज लिखा है। अब हम फ़ोर्थ रूट का साइन रिमूव करेंगे, तो अगेन कैसे, रेडिकल के साइन को हटा दो, यानी कि फ़ोर्थ रूट के साइन को आप रिमूव कर दो। ये जो फ़ोर्थ रूट का साइन है ना, ये वाला साइन, इसको आप रिमूव कर दोगे। अब इसको अगर हम रिमूव करेंगे तो कैसे लिखेंगे, two raise to power two upon three whole power, जैसे हमने रेडिकल का साइन रिमूव करेंगे तो यहाँ पर पावर वन अपॉन फोर आ जाएगी। फाइन, तो ये कुछ इस तरह से आ गया। अब हम अगेन अब ये वाला लॉ अप्लाई करेंगे, that is x raise to power m outside bracket power n o, तो हम इसको x raise to power m multiply n कर सकते हैं। तो अभी क्या बनेगा ध्यान से समझना, two raise to power two upon three, तो ये दोनों पावर्स मल्टीप्लाई हो गई वन अपॉन फोर, और अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे two one the two, two two the four, तो ये हो जाएगा टू रेज टू पावर, अगर हम न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई कराएँ वन मल्टीप्लाई वन वन, और डिनोमिनेटर में थ्री मल्टीप्लाई टू क्या होगा सिक्स। सो आंसर हुआ two raise to power one upon six. और ये कौन सी ऑप्शन से मैच कर रहा है, ऑप्शन सी से। So option C is our answer.